कितनी एक्साइटमेंट होती है ना जब हमारे फेवरेट ब्रांड पे सेल लगी हो, up to 50% off, flat 50% off और सबसे बेस्ट ऑफर तो 50% पे भी 50% ऑफ। और ये देख के तो हमें लगता ही है कि वाह, चीज़ें तो फ्री में मिल गई। बट कहीं ना कहीं हमें ये आइडिया ज़रूर होता है कि कंपनी फ्री में हमें चीज़ें क्यों देगी, कहीं ना कहीं तो वो कुछ ना कुछ चार्ज तो करेगी ही। और अगर वो हमें फ्री में देने लग गई तो वो अर्न क्या करेगी, राइट? और हम ये भी जानते हैं कि कंपनीज ये सेल और ऑफर्स इसलिए लाती है ताकि हम उनकी तरफ अट्रैक्ट हो और कुछ परचेज करें। तो in the same way brokers भी हमें कुछ ना कुछ ऑफर करते हैं, जैसे कि free account opening fee, flat brokerage for 30 days और सबसे best 0% brokerage equity delivery पे। अब आपने कभी ये सोचा है कि brokers सिर्फ अकाउंट ओपनिंग फीस और brokerage से अर्न करते हैं तो वो 0% brokerage डिलीवरी पे कैसे चार्ज करते हैं? Hello everyone, welcome back to Ticker. मैं हूं कीर्ति और आज हम जानेंगे brokers के कंप्लीट hidden charges और 0% brokerage का सच। चलिए तो पहले हम ये समझ लेते हैं कि इंट्राडे और इक्विटी डिलीवरी में क्या डिफरेंस होता है। इंट्राडे यानी हम सेम डे पे बाइंग एंड सेलिंग करते हैं। जैसे कि अगर मैंने आज रिलायंस का कोई शेयर खरीदा तो मुझे आज ही उसे सेल ऑफ करना होगा, और वो भी मार्केट क्लोज होने से पहले, that is 3:30 तक। और अगर मैंने सेल नहीं किया तो मेरी पोजीशन ऑटोमेटिकली स्क्वायर ऑफ हो जाएगी। अब डिलीवरी मतलब जब मैं कोई शेयर खरीद रही हूँ और उसे मैं कुछ दिन, कुछ महीने या कुछ साल तक रखना चाहती हूँ। जब हम डिलीवरी पे कोई शेयर लेते हैं तब हमें वो 2 दिन के बाद डिलीवर होते हैं। तो अब हम समझते हैं कि अगर आप कोई शेयर बाय कर रहे हैं तो आपका कितना अमाउंट brokerage और hidden charges में डिडक्ट हो जाता है। तो ये है कुछ ऐसे charges जो आप brokerage के अलावा भी पे करते हैं। सपोज आपने 1000 shares बाय किए 100 रुपये पर शेयर के हिसाब से, तो आपकी ट्रांजैक्शन वैल्यू हो गई रुपीज़ 1 लाख। तो इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल आपको brokerage लगेगा, तो यहाँ हम 20 रुपये brokerage कंसिडर कर रहे हैं। अब हमें ट्रांजैक्शन charges लगेगा, इसे एक्सचेंज charges के नाम से भी कहा जाता है। तो ये एनएसई और बीएसई के लिए अलग-अलग होता है और ये charges लगेगा आपके ट्रांजैक्शन वैल्यू पे। बीएसई के लिए 0.03% होता है और एनएसई के लिए 0.0325% होता है। अब हमें जीएसटी भी पे करना होता है जो कि 18% होता है, बट ये चार्ज किया जाता है ट्रांजैक्शन charges प्लस brokerage पे, यानी 20 रुपीज़ प्लस 3 रुपीज़। अब एसटीटी charges आते हैं, that is security transaction tax. ये चार्ज इंट्राडे में सिर्फ सेल साइड पे चार्ज किया जाता है, बाय साइड पे नहीं। और ये चार्ज होता है रुपीज़ 25 पर लाख, यानी 1 लाख रुपए पे 25 रुपीज़ चार्ज होगा। अब आता है सेबी charges. सेबी 5 रुपये चार्ज करता है 1 करोड़ के लिए, तो 1 लाख के लिए ये हो गया 0.05।
नेक्स्ट है स्टैम्प ड्यूटी चार्जेस। ये सिर्फ बाय साइड पे चार्ज किया जाता है, तो ये होता है 0.003% या 300 रुपीज़ पर करोड़। तो यहाँ 1 लाख रुपए की ट्रांजैक्शन वैल्यू के हिसाब से ये आता है 3 रुपए। टोटल टैक्सेस मिला के ये अमाउंट हो जाता है रुपीज़ थर्टी। अब हम देख लेते हैं कि सेल साइड से कौन से कौन से चार्जेस कटते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जब आप कोई शेयर लेते हैं इंट्राडे में तो आपको थर्टी रुपीज़ पे करना पड़ रहा है, यानी अगर 1 लाख रुपए का शेयर खरीद रहे हैं तो एक्स्ट्रा थर्टी रुपीज़ लगेंगे। वहीं जब आप उसे सेल करते हैं तो फिफ्टी टू रुपीज़ चार्ज देना पड़ रहा है। तो आपके अकाउंट में नेट क्रेडिट वैल्यू आएगी ninety nine thousand nine forty seven rupees. अब चलिए देखते हैं 0% ब्रोकरेज देने से क्या हमारा ओवरऑल टैक्स एंड चार्जेस कम हो जाएंगे। हम सेम ट्रांजैक्शन का एग्जांपल लेके चल रहे हैं, thousand quantity of shares and hundred rupees per share price, transaction value 1 lakh रुपए। तो चलिए ब्रोकरेज तो ज़ीरो है, देन एक्सचेंज चार्जेस भी सेम है। अब जीएसटी यहाँ पे चेंज हो जाएगा क्योंकि यहाँ ब्रोकरेज नहीं है तो हम सिर्फ एक्सचेंज चार्जेस पे डिडक्शन लगाएंगे। तो 3 रुपए का 18% हो गया 0.54 पैसे। हमने इंट्राडे पे एसटीटी पे नहीं किया था बाय साइड पे, बट डिलीवरी पे करना होगा। ये 100 रुपीज़ पे चार्ज होता है फॉर एवरी 1 लाख, तो यहाँ पे भी ये 100 रुपीज़ हो जाएगा। सेबी चार्जेस भी सेम रहेंगे, स्टैम्प ड्यूटी भी यहाँ पे सिर्फ बाय साइड पे चार्ज होगा 0.015% या फिर 1500 रुपये पर करोड़। अब सेल का साइड भी देख लेते हैं, इसमें सारी चीज़ें हैं एक्सेप्ट स्टैम्प ड्यूटी जो कि सिर्फ बाय साइड पे चार्ज किया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि इवन ब्रोकरेज ज़ीरो है, स्टिल हमारे अदर चार्जेस इंट्राडे के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा है, बट ये चार्जेस ब्रोकर अर्न नहीं करते हैं, ये सब गवर्नमेंट को जाता है। एक ट्रेड के पीछे बहुत सारा बैक एंड प्रोसेस होता है और बहुत सारी पार्टीज भी इन्वॉल्व होती है, जैसे कि डिपॉजिटरीज, कस्टोडियंस, बैंक्स, एक्सचेंज। तो क्योंकि सबका रोल इन्वॉल्व रहता है इसलिए चार्जेस हमें पे करने होते हैं। बट बात फिर वहीं आती है कि brokers देन डिलीवरी ट्रेड से कैसे अर्न करते हैं। तो यहाँ आता है एक और चार्ज जो brokers जनरली डिस्क्लोज नहीं करते हैं, वो है dp charges. dp charges यानी डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट चार्जेस। ये चार्ज कलेक्ट किया जाता है डिपॉजिटरीज जैसे कि सीडीएसएल या एनएसडीएल और आपके brokers. तो ये अमाउंट वैरी करता है 15 से 25 रुपए के बीच, और ये चीज़ आपको कॉन्ट्रैक्ट नोट वगैरह में मेंशन नहीं रहेगा क्योंकि ये डीपी रिलेटेड चार्जेस है और ना कि एक्सचेंज रिलेटेड चार्जेस। तो brokers इक्विटी डिलीवरी के केस में इसी चार्जेस से यूजुअली अर्न करते हैं, और ये चार्जेस इंट्राडे में इसलिए नहीं चार्ज किया जाता है क्योंकि आपको सेम डे सेल करना होता है, तो आपके शेयर्स Demat Account में ज़्यादा टाइम तक स्टोर्ड नहीं रहते हैं। बट वहीं डिलीवरी में आप कुछ टाइम तक शेयर्स रखते हैं तो उसका चार्ज आपको पे करना ही पड़ता है। अब आपको ये चीज़ें मैनुअली कैलकुलेट करने की नीड नहीं है। अगर आप किसी ब्रोकर को चूज़ कर रहे हैं और आप जानना चाहते हैं कि आपको कौन कितना ब्रोकरेज चार्ज करेगा, तो आप सेलेक्ट पे जाके किसी भी ब्रोकर का Brokerage Calculator यूज़ कर सकते हैं और आपको बस अपने इनपुट्स देने हैं और आपको ईजिली पता चल जाएगा कि आपके कितने चार्जेस डिडक्ट होंगे। अब ब्रोकरेज तो हर एक ब्रोकर के वैरी करते हैं, बट ये सारे चार्जेस सेम रहते हैं सभी ब्रोकर के। तो हमने ऊपर Zerodha का एग्जाम्पल लिया था, अब चलिए किसी और ब्रोकर का एग्जाम्पल भी ले लेते हैं जिससे आपको और आइडिया लग जाएगा। तो आनंद राठी का अगर हम चार्जेस देखें तो वो 0.10% brokerage charge करते हैं। तो एक लाख रुपए की ट्रांजैक्शन वैल्यू के हिसाब से सौ रुपये ब्रोकरेज हो गया और बाकी चीज़ें तो सेम ही रहेंगी। तो इस केस में हमारा टोटल चार्जेस हो गए 124.59 रुपीज़ बाय साइड पे और सेल साइड पे 146 और वहीं डिलीवरी के बाय साइड पे 708 और सेल साइड पे 693 रुपीज़। कंपैरिजन से हमें ये समझ आया कि ऑल्दो बाकी चार्जेस सेम होने के बाद भी ब्रोकरेज से कितना ज़्यादा फर्क आता है। तो जब भी आप ब्रोकर चूज करें या एग्जिस्टिंग ब्रोकर के चार्जेस जानना चाहे तो आप सेलेक्ट पे आके लिस्ट ऑफ चार्जेस और Brokerage Calculator यूज करके जान सकते हैं कि कौन सा ब्रोकर आपके लिए सही है। I hope आपको आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हाँ, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ब्रोकरेज की चीज़ों को लेके अवेयर हो। Thank you.